अब बैल्ड काटेंगे जयसा की मैंने बताया यह बेल्ड हम जो आगे बटन लग रही है आजकल सेल्प वाला एक बटन एक होक वो वाला सेल्प बनाएंगे हमारी कमर एक तीस इंच है 31 इंच में हम सेल्प रखेंगे पौने तीन इंच यहां पर हमारा हुक लगेगा यहां पर एक बटन आएगी तो इसके लिए यह सामने हम इसको राउंड भी कर सकते हैं सीधा भी रख सकते हैं और इस तरह भी रख सकते हैं तीन प्रकार से बनते हैं यह आपको जैसा उचित लगे यहां से हम कमर का निसान लगाएं इकत्तीस साड़े पंद्रा मार्जिन धाई इंच रखेंगे अब हमारी कमर साड़े पंद्रा का सेंटर निकालें पोने आठ पोने आठ का फिर सेंटर निकालें चार इंच में एक सूत कम इससे दो सूत कम पर एक निसान लगाएं यह हमारा पेला लॉपस आएगा अब इसका सेंटर निकालें साड़े दस अब पांच फिर उसी तरह करास काट लें अब इस निसान से लगवाग एक सबाहीं ज्यादा रखें और यह निसान लगा लें और सभी निसान उठा लें यह हमारा बेल्ट कट गया यह हमने सेल्प काटा था इसमें इस तरह काटने ताकि काज बनने में दिक्कत ना आए एक तुकड़ा और काटना पड़े गाउं को लगवाग तीन साड़े तीन इंच का इस तुकड़े को इस तरह काट लें कपड़ा है हम अस्तर जाती साइथ कपड़े साइथ चिपकाएंगे बेल्ट को यह यहां इस तरह रखाएगा ताकि पल्टाने पर इसका भी यह कटा हुए इस पर आजाए किनार से लगवक एक इंच का गयप रखेंगे इस तरह यह दोनों के बीच में एक सूत का फार्क छोड़ें नहीं तो मुड़ने में दिक्कत देता है इस से थोड़ा अंदर ही लगाएं दूसरे बेल्ट को भी आज दोनों का मार्जन छोड़कर अधूर्श इस तरह चापकाला इस तरह चापकाला इस तरह चापका प्रॉका नहीं लिग्सरावं विस्त कपड़े को थोड़ा कम कर लें यहां यहां एक दो कुटके लगा लगा ले है इसको अच्छे से चपका लें सबसे पहले यह फोल्ड करें इसको इसको अच्छे यह फोल्ड करें कि इसको यहां से बढ़ा दें कि अधिक इसको यहां से बढ़ाद है इसको यहां आप जर आप अब ये जो निसाने पहला हमारा इससे हम पर इसको भी मोड़ लें सेल्प सेल्प को ये देखिए सबसे पहले ये जो निसान हमारा सेल्प यहां से सुरू हो रहा है उसके उपर यहां एक निशान लगा लें और इसकपड़े को अच्छे से रखके थोड़ा आगे से इस तरह पूरे को काड़ लें सबसे पहले यहां एक ठोक लें उसके बाद इसको पल्टा के यहां सेल्प लगाकर पल्टा लें यह हमारा सेल्प तयार हो जाएगा चलिए यह करके दिखाते हैं यह हमारा सेल्प जो बाहर निकलेगा यह जो निसान लगा है यही पर ऊपर यहां एक निसान लगा लें यहां पर एक ठोकल है पहले यह हुक ठोक लें इसके बाद इसको ऐसे परिटा है और जो शेप हमने यहां दिया है आप इसको बोल भी कर सकते हैं सीधा भी कर सकते हैं और यहां से यह मुड़े हुए जैसा यह मुड़ा है इस इसी तरह बंद कर दें और यह नीचे बराबर रहें दोनों कपड़े उसका यह आ मुड़ाब। प्रोडने अब इसको आराम से पल्टा दें उकड़े नहीं बकरम अच्छे से कौन ही निकालने यह देखें हमारा बेल्ट बन बन गया है अब जब लगाएंगे जब कुछ नहीं करना इस तरह खोल कर यहां से अटेच्च कर देंगे हम वह भी दिखा देंगे आपको अब जब लेग वाल कि अपित कि अप्रश ओर गो सिर्क्ट वंग सिर्च जाता कि अ बढ़ हो पता है कर दो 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 अ कर दो कर दो हुआ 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 है हुआ हुआ है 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 हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है